PCS Current News में अभी की खबर है, भारत ऊर्जा सप्ताह 2024। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने goa में भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 का उद्घाटन किया। बता दें कि भारत ऊर्जा सप्ताह 6 से 9 फरवरी 2024 तक goa में आयोजित किया जा रहा है। यह देश का सर्वोच्च और एकमात्र विशिष्ट ऊर्जा सम्मेलन है जो भारत के ऊर्जा पारगमन लक्ष्यों को प्रेरित करने के लिए संपूर्ण ऊर्जा मूल्य श्रृंखला को एक मंच प्रदान करेगा। भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 का लक्ष्य स्टार्टअप को प्रोत्साहित करना और बढ़ावा देना है। इस सम्मेलन में विभिन्न देशों के लगभग 17 ऊर्जा मंत्रियों के साथ 35,000 से अधिक भागीदार शामिल हो रहे हैं। इस सम्मेलन के दौरान 900 से अधिक प्रदर्शकों की भागीदारी रहने की उम्मीद है। चलिए अब जानते हैं goa के बारे में। goa पश्चिमी भारत में एक राज्य है जिसकी तटरेखा अरब सागर तक फैली हुई है। इसकी राजधानी पणजी है। यह भारत के दक्षिण पश्चिमी तट पर कोंकण क्षेत्र में स्थित है और भौगोलिक रूप से दक्कन उच्च भूमि से पश्चिमी घाट द्वारा अलग होता है। इसकी आधिकारिक भाषा कोंकणी है जो 8वीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं में से एक है। यह उत्तर में महाराष्ट्र, पूर्व और दक्षिण में कर्नाटक से घिरा हुआ है, जबकि अरब सागर इसके पश्चिमी तट का निर्माण करता है। बता दें कि प्रत्येक वर्ष 19 दिसंबर को भारत में goa मुक्ति दिवस मनाया जाता है। goa का उच्चतम बिंदु सोनसोगोर है। goa के उत्तर में तेरे खोल नदी बहती है जो goa को महाराष्ट्र से अलग करती है। इसकी अन्य प्रमुख नदियों में मांडवी, जुआरी, चपोरा, रखोल, गलगिबाग, कुंबुर्जुआ नहर, तलपोना और साल आदि शामिल हैं। चलिए अब देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। goa के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह भारत के दक्षिण पश्चिमी तट पर कोंकण के क्षेत्र में स्थित है। दो, व्यास नदी goa से संबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।